Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Madhya Pradesh SET paper 1 preparation में आज हम यूनिट नंबर 9 का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं जो कि हर साल एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है। इस टॉपिक का नाम है COP यानी कि Conference of Parties. तो इस टॉपिक में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन-कौन से COPs की लिस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है, हर एक चीज़ को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन में एंड तक जरूर बने रहिएगा।
सो स्टूडेंट्स, अगर आप भी एमपी सेट एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना चाहते हो तो आपको Paper-1 पर ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि ये आप लोगों को अच्छा स्कोर करने में मदद करता है। एंड इसके preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जाम के पैटर्न और लेवल के हिसाब से बनाया गया है। आप सभी को पता है कि एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है, सो आप सभी की तैयारी के लिए ये कंप्लीट कोर्स एक बेस्ट ऑप्शन है, जिसमें हम आपको full syllabus video lectures provide करवाते हैं, जिसमें हर एक चीज को आपको बहुत ही ज्यादा इजी लैंग्वेज में स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के साथ बताया जाता है, ताकि आप लोगों का एग्जाम बहुत इजीली क्वालिफाई हो जाए। साथ ही आपको Full Syllabus Notes हम प्रोवाइड करवाते हैं। ये नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलते हैं, जिसको आप लोग इजीली अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। इसमें से आपको एज इट इज क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो आप लोग बहुत इजीली अगर 80 से भी ज्यादा Paper-1 में स्कोर करना चाहते हो तो आज इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसमें हम आपको full syllabus mock test provide करवाएंगे। यहाँ से आपकी फाइनल रिविजन भी हो जाएगी, फाइनल preparation भी हो जाएगी एंड आपको एक क्लियर आइडिया भी होता रहेगा कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज आपको 2000 MCQs के अंदर मिलती है, जिसमें कि आपको previous year questions, most repeated और Expected क्वेश्चंस मिलते हैं। हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन मिलेगी, ताकि किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट हो तो आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होते जाएं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर पर आप इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए कांटेक्ट कर सकते हो एंड इसके लिए आपको एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 2000 रुपए। इससे पहले फ्री वीडियोस के लिए आपको Global Online ऐप भी डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में लिखना है एमपी सेट, आपके सामने कोर्स का ओवरव्यू आ जाएगा। कंटेंट सेक्शन पर क्लिक करोगे सो आपको दिखेगा यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल भी है। मॉक टेस्ट यहाँ पर इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में मिल जाएंगे। आप सभी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पर हर एक चीज को डिजाइन किया गया है। तो आप आज ही इस फ्री ऐप को डाउनलोड कर लीजिए एंड गिवन नंबर्स पर कॉन्टेक्ट करके इस कोर्स को ज्वाइन भी कर लीजिए। बढ़ते हैं तो सबसे पहले COP क्या होता है, ये एक एपेक्स डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है that is taken under UNFCCC। UNFCCC का मतलब होता है United Nations Framework Convention on Climate Change. ठीक है, तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो भी इश्यूज हमारा पूरा वर्ल्ड फेस कर रहा है, उन सब चीजों को कंट्रोल करने के लिए उन चीजों पर मेजर फोकस सारी कंट्रीज करें, इसी के लिए COP को बनाया गया था एंड इसमें यूएनएफसीसीसी का मेजर रोल है। यूएनएफसीसीसी को 1992 में साइन किया गया था। किस दौरान? जब अर्थ समिट हो रहा था, या फिर आप इसको रियो समिट के नाम से भी जानते हो, रियो कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जानते हो। जब 1992 में ये समिट हो रहा था, उसी दौरान।
यूएनएफसीसीसी को भी साइन कर दिया गया था, राइट। तो सबसे पहले कॉप की मीटिंग कब हुई थी? ये मार्च 1995 में जर्मनी के बर्लिन नाम के सिटी में हुई थी। ओके, एंड हर साल जितनी भी जितनी भी कंट्रीज इस कॉप में जुड़ी हुई हैं, Conference of Parties में जितनी भी मेंबर कंट्रीज है वो सभी हर साल मिलती हैं। एक मीटिंग होती है जिसमें कि वो फ्यूचर गोल्स को भी डिसाइड करती हैं कि अच्छा ये कॉन्फ्रेंस, ये हमारे क्लाइमेट में कुछ इश्यूज आ रहे हैं, इनको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो वो कुछ एजेंडा वहां पर सेट करते हैं कि इस ईयर तक हमें इस चीज को कंट्रोल करना है। तो इस तरह से वो यहाँ पर काम करते हैं। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इसके अलावा the office of COP president normally rotates among the five United Nations regional groups which are Africa, Asia, Latin America and Caribbean, Central and Eastern Europe and Western Europe and others. So जो COP Conference of Parties के प्रेसिडेंट होते हैं उनके ऑफिस बेसिकली ये five United Nation regional groups में रोटेट होते रहते हैं। ओके, एंड इनका सिलेक्शन कैसे होता है, जिसमें जो भी होम कंट्री होती है उनके जो एनवायरमेंट मिनिस्टर होते हैं वो ही यूजुअली इसके प्रेसिडेंट कहलाए जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को याद रखने हैं। इसके अलावा अब मैं आपको बताती हूँ कि पहला Conference of Parties कब हुआ था, दूसरा कब हुआ था एंड इंडिया में अभी तक कितने पार्टीज हो चुकी हैं, कितने बार इंडिया इस चीज को होस्ट कर चुका है, ये भी हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। तो अब इसके बाद हम एक लिस्ट पे बढ़ते हैं जहां पर मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा कॉप किस ईयर में कौन सी कंट्री ने होस्ट किया था। अभी देखो 2023 है, अभी तक ये हुआ नहीं है, लेकिन 2023 में COP 28 होने वाला है। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया COP 1 कब हुआ था, ये 1995 में जर्मनी में हुआ था। COP 1 1995 में जर्मनी में हुआ था। उसके बाद हुआ था 1997 में, कहां पर हुआ था, इसको COP 3 के नाम से जाना जाता है एंड ये ये हुआ था, इसको बोला जाता है क्योटो प्रोटोकॉल। ये क्योटो नाम की सिटी में हुआ था। आगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगी एंड ऑलरेडी क्योटो प्रोटोकॉल हम डिस्कस कर चुके हैं। आप लोगों के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन ये है, कल के लेक्चर में ही हमने डिस्कस किया था कि क्योटो प्रोटोकॉल का मेजर फोकस किस चीज पर था, बेसिकली ये किस लिए बनाया गया था, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर आ जाता है हमारे पास COP 8। COP 8 क्यों इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, इसको 2002 में बनाया गया था। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया ने COP 8 को होस्ट किया था। इंडिया ने इंडिया में न्यू दिल्ली में इसको होस्ट किया गया था, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, इसका नाम दिल्ली डिक्लेरेशन भी रखा गया है। अब देखो जैसे कि क्योटो प्रोटोकॉल, क्योंकि ये क्योटो में हुआ था तो इसका नाम क्योटो प्रोटोकॉल रखा गया, वैसे ही क्योंकि ये न्यू दिल्ली में हुआ था तो इसको दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अब आ जाते हैं हम 2023 पे। 2023 में एक्सपेक्टेड डेट्स जो है COP होने की वो है नवंबर 30, 2023 से लेकर के 12 दिसंबर 2023 के बीच में। एंड क्योंकि ये टॉप COP 28 है एंड इसमें यूएई यानी कि United Arab Emirates announced an offer to host. UAE ने एक ऑफर रखा है कि वो इस बार इसको होस्ट करना चाहते हैं इन अबू धाबी, ठीक है। सो ये आपको पता होना चाहिए। एंड न्यूज के मुताबिक ये कहा जाता है कि COP 28 must focus on adaptation instead of mitigation. ये इंडिया के न्यूज के अकॉर्डिंग अभी अपडेट आया है, ये श्योर नहीं है तो एग्जाम में मे बी आप लोगों से ना पूछा जाए। इसके अलावा COP 26 बहुत ही ज्यादा फेमस COP है जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। So COP 26 was postponed in 2020, corona की वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया था एंड इसको नवंबर 2021 में फिर यूके के ग्ला, ग्लासगो में रखा गया था, ठीक है। सो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर एक लिस्ट है, इसमें आप देख सकते हो COP 27 की बात करें सो ये इजिप्ट में हुआ था। इसका मेजर फोकस किस पे था? इसको आप क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस नवंबर 2022 शार्म एल शेख के नाम से जान सकते हो। उसके बाद COP 26 ग्लासगो, अगर आप लोगों को एग्जाम में कहीं पे भी ग्लासगो क्लाइमेट चेंज का नाम आता है तो आप लोगों को डायरेक्ट आंसर पर जाना है COP 26। ये कब हुआ था? ये अक्टूबर नवंबर 2021 में हुआ था। उसके बाद United Nation climate change conference COP 25 के नाम से जाना जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Then we have COP 21, ये भी एक इंपॉर्टेंट COP है। इसको पेरिस एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है क्योंकि ये पेरिस में हुआ था COP 21, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आ जाता है हमारे पास दोहा क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो कि COP 18 है, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। Montreal protocol, Montreal climate change, COP 11, इसका मेजर फोकस किस पे था? ये जितनी चीजें मैं आपको अभी शॉर्ट में बता रही हूँ इसको हमने ऑलरेडी डिटेल में देखा हुआ है, है ना। कल के ही सेशन में ये सब चीजें मैंने आपके साथ शेयर की थी। तो इंडिया में अभी तक जो इम्पोर्टेंट रहा है वो ये रहा है कि COP 8 हुआ है 2002 में, जो कि न्यू दिल्ली में हुआ था, इसीलिए इसको दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है, दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। अब आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट जो मैंने बता दिए ये है, COP 27 को भी डिटेल में पढ़ लीजिएगा। इसमें देखो नवंबर 2022 में हुआ है ये एंड इजिप्ट में हुआ था। इसका मेजर फोकस किस पे था? लॉस एंड डैमेज फंड। इसमें रहा था एक्शन फॉर वाटर अडेप्टेशन। इसमें आप लोगों को एक वर्ड याद रखना है, इसमें एक इनिशिएटिव लिया गया था A W A R E, ठीक है। इसका मतलब है action, action for water adaptation and resilience initiative. ये किसके दौरान लिया गया था? COP 27 के दौरान लिया गया था। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। एक और इनिशिएटिव 2022 के COP में लिया गया था, वो क्या था? Africa carbon market initiative.
तो इन चीजों को आपने याद रख लेना है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पे डिटेल्ड सेशन चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, जरूर मैं आपकी रिक्वेस्ट को जल्दी से जल्दी पूरा करूंगी। ठीक है, सो यहाँ पर आप देख सकते हो COP 3 Kyoto protocol, Kyoto climate change conference, ये भी इंपॉर्टेंट है, राइट। इसके अलावा COP 8 हमने डिस्कस कर दिया।
सो Paper 1 preparation के साथ पेपर 2 पर भी आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। जिसके प्रिपरेशन के लिए स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं जो कि एग्जाम के पैटर्न और डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। स्टडी मटेरियल में आपको पेपर 2 के full syllabus notes and MCQs हम देते हैं, जिसमें कि आपको previous year questions, most expected और Most Repeated क्वेश्चंस की सीरीज मिल जाएगी एंड इसमें से आपको एज इट इज क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स स्क्रीन पर अपने सब्जेक्ट को चेक कीजिए एंड इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए फ्लैट 20% ऑफ मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, यानी कि सिर्फ 1280 रुपीज में आप स्टडी मटेरियल का बेनिफिट उठा सकते हो। एंड मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि ये आपको इस शॉर्ट पीरियड में भी बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम क्वालिफाई करने में।